नमस्कार, मैं हूँ नरेश एस्टोलोजर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब का चैनल एस्टोलोजन नरेश आज का वेडियो जो है वो मेश राशी के लिए है 26 नवेंबर 2013 से कन्या राशी में चलने वाले मंगल के बारे में है मंगल कन्या राशी में चलेंगे 4 फरवरी 2014 तक तो राशी चक्र की प्रथम राशी मेश के लिए ये कैसा फल देने वाले हैं इसके बारे में देखेंगे मेश राशी के लिए जो ये मंगल है राशी से चट्वे बाव में चलेंगे चटवा बाव जो है वो रोग यो शतुर का स्थान है मेटरनल साइड का स्थान है मामा मोसी का स्थान है तो रोग शतुर पर विज़े रहेगा मामा मोसी से आपको लाब रहेगा लेकिन नेगेटिव इफेक्ट्स जो है वो इस प्रकार है मंगल की जहां द्रश्टी परती है वह अस्तान को नुक्सान होता है तो मंगल द्रश्टी करेंगे भागयस्तान में जिसके काराण भागयोदय में आप थोड़ा सा भीलब महिशुस करेंगे एक्सफेंसिस आपके बढ़ेंगे और उग्रता ट्रश्टेंपर ने सबकी बढ़ेंगी जिसको आपको कंट्रोल करना होगा असुपत्वा के निवारन के लिए रोजगाई को गुड़ खिलाए और मत्र करिए ओम नुमर्शिवाई ऐसे ही देखते रहे है नाय नाय प्रेडिक्शन्स सब्सक्राइब करिए जैनल कॉमेंट्स करें जैनल पर थैंक्स पर वीडियो यदि हमारा वीडियो पसंद आता है तो सेर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ गुड़ लग अल्द वेस्ट